आज हम जिस सृष्टि में जी रहे हैं, उस सृष्टि का निर्माण हुआ। मत्स्य पुराण के अनुसार सृष्टि की रचना भगवान Brahma ने की। पुराणों के अनुसार Brahma की उत्पत्ति श्रीहरि Vishnu की नाभि कमल से हुई है। उनकी उत्पत्ति होने के बाद महादेव ने Brahma को आदेश दिया कि सृष्टि का निर्माण करो। इस तरह परमपिता Brahma ने बारह वर्षों तक तपस्या करने के बाद श्रीहरि Vishnu ने Brahma को इच्छुक वर दिया। उसके बाद परमपिता Brahma ने पंचमहाभूत तत्वों का निर्माण किया और इस सृष्टि का आरंभ हुआ। कहते हैं, भगवान शिव स्वयंभू है, जिनका ना कोई आदि है और ना ही अंत, तभी तो उन्हें अविनाशी कहा जाता है। लेकिन अक्सर शिव भक्तों के मन में ये जानने की इच्छा होती है कि आखिर भगवान शिव का जन्म कैसे हुआ था। तो चलिए आपको बताते हैं कि पुराणों में वर्णित भोलेनाथ की जन्म की बातें। शिव पुराण के अनुसार महादेव सदाशिव ओमकार का स्वरूप है। Brahma जी और Vishnu जी सदाशिव के आधे स्वरूप है, परंतु कैलाशपति सदाशिव के पूर्ण अवतार है। शिव और सदाशिव दिखने में, वेशभूषा में और गुणों में बिल्कुल एक है। जिस प्रकार इस ब्रह्मांड का ना कोई अंत है और ना कोई छोर, उसी प्रकार शिव का ना कोई आदि है और ना ही अंत। संपूर्ण ब्रह्मांड शिव के अंदर समाया हुआ है। जब कुछ नहीं था तब शिव थे, और जब कुछ नहीं होगा तब भी शिव ही होंगे। इसलिए शिव को महाकाल भी कहा जाता है। शिव अपने इस स्वरूप द्वारा पूर्ण सृष्टि का पोषण करते हैं। इसी स्वरूप द्वारा परमात्मा ने अपने ऊर्जा से सृष्टि का निर्माण किया। श्रीदेवी भागवत महापुराण में भगवान शिव को अनंत माना गया है। महादेव संहार के देवता है। त्रिदेवों में भगवान शिव को संहार का देवता माना गया है। शिव का अर्थ अनंत है। शिव के गले में नाग देवता विराजित है और हाथों में डमरू और त्रिशूल। शिव का स्वरूप शिवलिंग है। पुराणों के अनुसार भगवान Brahma और भगवान Vishnu की आराधना से प्रसन्न होकर भगवान शिव एक लिंग के स्वरूप में प्रकट हुए और उसी रूप में स्थापित हुए। अगर आपको ऐसे ही वीडियोस चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और comment में हर हर शंभू ज़रूर लिखिए। धन्यवाद।